क्या हाल हो गया देख लिया तोड़ दिया टावलेट कहीं पढ़ लिया किसी पेपर में किसी ने बोल दिया कि इशान कोण में नौर्थ में इस्ट में उत्र में पूरा में टावलेट अच्छा नहीं होता साउथ वेस्ट में दक्षिन पश्ची में अच्छा नहीं होता तोड दो कहने वाले का कुछ ने गया गया तो आपका गया जब भी आप किसी चीज को तोड़ते हैं अपने घर में तोड़ फोड करते हैं वास्तु के नाम पर तो आप क्या करते हैं अपना पैसा खराब करते हैं समय खराब करते हैं अपना चैन खराब करते हैं और लोगों से कराते में दक्षिन पस्चे में बने हुए हैं उस जगाँ पर जहां के वाश्रूम को होना नहीं चाहिए तो चलना मेरे साथ इस वीडियो पर अखीर तक नमश्कार साथियों मैं हूँ डॉक्टर आनंद भारदवाज आपका जाना पैचाना वास्तू कंसल्टंट और हां ऐसा कंसल्टंट जो कि आपके घर को तोडने फोडने से बचाता है दुनिया में हर चीज की रेमिडि होती है तोडना फोडना नहीं पढ़ता साथियों आपका कपड़ा गंदा होता है मैल आता है उसकी आप negativity खतम करते हैं ऐसी हम कर देते हैं किसी भी वाश्रूम की जो बना हुआ हो उत्तर में पूरा ने या किसी भी ऐसी दिशान में जहां पर नहीं होना चाहिए अब लोग हमसे सवार पूछते, सर कैसे हटा इसको, कैसे इसकी नेगटिविटी को खतम करें क्यों क्योंकि जो टौलेट अगर गलत जगां पर मुना होगा तो हैल्थ मिले जाएगा, वैल्थ मिले जाएगा, हार्मनी खतम कर देगा क्योंकि टौलेट के लिए हमारे वेजशास्तरों में हम इस वास्तु शास्त्र कंदर कहीं को जगां बताई नहीं गई है क्योंकि टौलेट को शोचाले को घर से बार होना चाहिए और बहुत दूर होना चाहिए आईए मिलेके चलता हूँ आपको उस विधी की तरफ जिससे कि आप इसको ठीक करते हैं और साथ में उस विधी के साथ साथ आपके मन में एक के बाद एक लाइन लगा कर आपके मन में बहुत सारे सवाल आते चले जाते हैं और मैं बताता हूँ आपको उनका निदान, कैसे आपने इसको करना है, ठीक, यह देखिए, यह आपने क्या किया, आपने अपना एक घर परचेस किया, और देख रहा है यह नक्षा है किसी घर का, और इस नक्षे पर आप देख रहा है कि इसमें कहीं कुछ बना, कहीं कुछ ब बना सकते हैं, कोई समस्या नहीं है, लेकिन अगर आपका वाशनुम बना हुआ है गलादिशा में, तो उसमें हम यूज करते हैं, बहुत अच्छी रेमेडी, जो कि मेरी बनाई हुई नहीं है, वो इंटरनेशनल एकलेम्ड, पूरी दुनिया में जो कहते हैं, स्विक्रित, प बहुत अब आइसक्रीम वाले होते हैं, वो भी इसको यूज करते हैं, यहां तक की बिजली के अर्थिंग में भी डाला जाता है, यह देखो इस नमक को पहचान लेना सबसे पहले आप, यह नमक है, बहुत सस्ता, इसको मैं कहता हूँ, फरी की रेमेडी, मुफ़त की रेमे पास्रूम में कहीं पर भी रखते हैं, जहां भी रखेंगे, जहां जगा मिलती है आप इसको ओपन रहना है, ओपन टुएयर, कुछ बातें आप ध्यान कर लेना, अब यह जैसे टौलेट है मेरा, मान ले कहीं पर इसको लेकर गया मैं जहां भी बना हुआ है, यहां बना हु हो ही जाते हैं, क्योंकि एक जगां के लिए दूसरे जगां जैस किया तो नौर्थ में आती है, यह इस में आती है, या फिर साउथ-वेस में आती है, दक्षिर पूरम में, अगने कौन में, अब यह नमग जो आपने रखना है, इस टौलेट में कहीं भी बना हुआ हुआ 100-200 ग्राम बहुत होती है, शीशे के बर्तन में रखें, चीनी मिट्टी के, प्लास्टी के, लकडी के, किसी बर्तन में रखें, धातों का बर्तन नहीं होना चाहिए, अब इसको जाए कितने दिन काम करेगा, यह भी सवाल आता है, सिरफ 25 दिन काम करता है, आपको 25 दिन में इसको बदलना है, 25 दिन में उठाके कई फैंकने दिना, आपने सुना होगा कि जो नमक होता से कभी फैंकते नहीं, अगर आप कहीं पर फैंकेंगे तो अगली जनम में आपको आखों से उठाना पड़ता है, ऐसा विचार होता है, तो क्या करेंगे इसको पानी में और दोते दोते सब का सब पानी में नमक बह जाएगा शाम तक, और उस जो है, उस वाश बिसन की जो नाली है, उसको भी साफ कर देगा, घर में आपके वहां से कोई कौकर उचाते हैं, उनको भी नहीं आने देगा, उसके बाद में सी सौर्ट नया पी रख देना आपने, इ तेरे पास आती रहती है, लोग हमसे पूछते हैं, सर जो हम नमक घर में खाते हैं, क्या वो रख दूं मैं? आम तोर पे लेडिस पूछते हैं, क्योंकि एजली आपके घर में मिलता है, ये थोड़ा मुशकल से मिलता है, क्योंकि इसमें आइडे नहीं होती, इसलिए इसको नहीं करते हैं, लेकिन गौव में अभी मिल जाएगा, तो आपको बतातो, जो घर में आपके पास, यदि आपने मेरा आज वीडियो देख लिया है, और आप चाहते हैं, क्योंकि आपके पास नमक पड़ा हुआ है, जो भी यूज करते हैं, उसको आप थोड़ा सा ले करके नौन मेठालिक में रख दें, और दो-चार दिन में जब भी आपको ये सौर्ट मिल जाए, तो उसको रखना शुरूर कर देना, और ये भी सवाल पूछते हम से, कि सर सेंधा नमक, जिसको कहते हैं, लहोरी नमक, जो कि पिंक सौर्ट होता है, क्या वो भी काम करता है, पर ज आना मुश्किल पर जाएगा आपको, इसलिए इसी सौर्ट को यूज़ करें, आपके पांस सवाल इस नमक के बारे में मेरे पास रो जाते रहते हैं, बार बार आते रहते हैं, और मैंने आज आज आपको पांचत सवाल का जवाब दे दिया, अगर कोई और सवाल है आपके पास तो लिखे मेरे पास कमेंट्स में, स्वागत है आपका बहुत बहुत, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और मेरे इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना, मत भूलना, अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात क